फ्रेंड्स बहुत सरे राइटर्स के मुझे इमेल्स और कमेंट्स आ रहे हैं एक क्वेस्चन को ले करके जो कि राइटर्स के लिए सच में काफी इंपॉर्टेंट है तीवी सीरियल्स जो होती है वो सालो साल चलती है चार साल पात साल और उससे भी जादा चल सकती है तो ऐसे में एक writer के मन में एक नए writer के मन में ये doubt आता है कि आखिर TV serial की script कैसे लिखी जाए अगर आपके भी मन में ये question है तो आप इस वीडियो को पूरा last तक देखिए क्योंकि आज इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि TV serial की script को आप कैसे लिख सकते है उसकी one liner को कैसे लिख सकते है यानि उसकी one line story कैसे लिख सकते है और TV serial की screenplay लिखने का format क्या है तो चलिए शुरू करते है आज का वीडियो हाई फ्रेंड्स मैं हूँ अकास अज़क और आप देख रहे है आजस फिल्मेकिंग से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है आप उन वीडियो को देख करके अपनी knowledge को बढ़ा सकते है और हमारे आने वाली वीडियो को देखने के लिए अप हमारे चैनल को जरू से जरू सब्सक्राइब क कर ले और बेल आइकोन को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर ले थाकि हमारी वीडियो की सभी अपडेट्स आपको रेगुलर मिलती रहे है फ्रेंट्स जब एक टीवी सीरियल स्टार्ट होती है तो उसे स्टार्ट करने से पहले उसके कम से कम 60 एपिसोड को शूट कर लिया जाता ह है जिसे प्रड्यूसर ने हायर किया है स्क्रीन प्ले लिखने के लिए उसे 60 एपिसोड की स्क्रीन प्ले रेडी करनी होती है हो सकता है यह एपिसोड ज्यादा भी हो लेकिन कम से कम 60 एपिसोड को रेडी कर लिया जाता है अब बात यहां पर यहां पर आती है कि उसकी वन ल उसका starting से लेकर end तक का जो part एक writer ने सोचा है उसे cover कर लिया जाता है और उसके बाद बाद में story को आगे कैसे बढ़ाना है वो फिर इन episodes को shoot करने के बाद जब इन episodes telecast होते रहते हैं उसी समय सोचा जाता है और फिर उसे लिखा जाता है script के रूप में तो tv serials और filmों में जो one line story लिखी जाती है उनमें कोई फरक नहीं है बस आपको एक concept के जैसा सोचना होता है आपको उसका starting सोचना होता है कि story कैसे start हो रही है और उसमें क्या क्या turning point से वो सोचना रहता है और उसके बाद उसका end क्या होगा वो सोचना रहता है तो इस तरीके से आप उसका one line story तयार कर सकते है आपको यह ज़रूरी नहीं है कि आप चार साल या पांच साल तक की story सोच करके रखे बस आपको इतना सोचना है कि वो 60 से 80 episodes में वो story का part जो हो जाए फ्रेंड्स अगर आप एक नए writer है तो मैं आपसे कहूंगा कि कभी भी आप tv serials की पूरी screenplay को ready करके ना रखे क्योंकि अगर आप पूरी screenplay को ready करके जाएंगे तो आपको 60 से 80 episodes लिखने पड़ेंगे और अगर आप 60-80 episodes लिख लेते हैं तो होगा क्या कि बाद में अगर आपकी script को किसी ने select नहीं किया तो फिर आपका time जो है वो total waste हो जाएगा तो इसलिए आप यह कि आपने पूरे TV सीरियल की screenplay लिख लिख लिया पूरे 60-80 episodes लिख लिख लिया है और उसके बाद प्रड्यूसर के search में है अब बात करते हैं कि TV सीरियल में जो script होती उसकी screenplay को क्या से लिखा जाए तो यहां पर भी एक बात या आती है कि जैसे फिल्मों की screenplay होती है जो फ पूरा start to end एक बार में उसका screenplay लिख देता है एपिसोडिक फॉर्म में भी अगर लिखना रहता है TV सीरियल के script को तो भी episode directors जो होते वो अलग होते है कि episode जो वो कहां पर खत्म होगा और next episode फिर कहां पर खत्म होगा तो TV सीरियल के writers को भी बस starting to end उसका screenplay लिखना होता है आप क्लिक करके देख लिजेगा उन सारे वीडियो को से आपको बहुत ही help मिल जाएगी screenplay writing में इस वीडियो में मैं आपको short में बता दे रहा हूं कि screenplay को कैसे लिखा जाता है friends अब जब भी screenplay लिखना शुरू करते है तो आप first page को आधा खाली छोड़ दे चुकि script registration के दौरान जो officers है वो आधे पेज में लिखते है आधा पेज खाली छोड़ कर आप उसमें कहानी का नाम और फिर अपना नाम यानि राइटर का नाम लिखे सबसे पहले तो आप scene number लिखे, scene number के नीचे आप location लिखे की जगा कौन सी है फिर daytime है, night time है या फिर evening time है या फिर morning का समय है तो यह सभी चीज़े आपको लिखनी होंगी जैसे इस scene में लिखा हुआ है, scene number one, location, अंकुष, house, daytime, cut to outside the building, यानि यहाँ पर building के बाहर का shot दिखाया गया है cut to inside the building, hall room, यानि अब जो scene आगया वो hall room का आगया अंकुष, नताशा और तानिया खड़े रहते हैं, तीनों बहुत ही परिशान रहते हैं, अंकुष, phone पे बात करता रहता है अब अंकुष का डायलोग आ जाता है, अंकुष, inspector से बात कर रहा है, फोन पे, अंकुष, inspector से inspector साब, मैं कैसे धीरज रखू, दो दिनों से मेरे बच्चे ला पता है, प्रीज आप कुछ कीजिए, ओके तो यहाँ पर अंकुष बात कर रहा है, inspector से इसलिए bracket में inspector से लिखावा है और नीचे में अंकुष का जो expression है वो लिखा गया है, जैसे उची आवाज में उसके बाद तानिया का डायलोग है, तानिया अंकुष से बोल कर गया थे, फील्ड में खेलने जा रहा है और यह sad tone में बोल रही है, तो expression में वहाँ लिखा हुआ है sad tone में, इसके बाद नताशा का डायलोग है, नताशा अंकुष से, अंकुष भहिया, कहीं किसी नेहा और बिट्टू को किर्नाप तो नहीं कर लिया, तो ऐसा बोलते हुए वो अंकुष के कंधे पर हाथ रख रही ह इसलिए यहाँ पर bracket में लिखा हुआ है side में, उसके कंधे पर हाथ रखते हुए, अब अंकुष का डायलोग है, अंकुष नताशा से, नताशा कोई उन्हें क्यों किर्नाप करेगा, हम इतने अमीर भी तो नहीं, अब फिर से scene का description लिखा हुआ है, तानिया के आखों में आस में, oh god, पता नहीं किस हाल में होंगे मेरे बच्चे, तो friends, इस तरीके से आप TV सीरियल के screenplay को लिख सकते है, याद रखे कि screenplay लिखना सीखना कोई चोटा मोटा कोर्स नहीं है, इसे सीखने में टाइम लगता है, तो आप हमारे how to write screenplay series को जरूर follow करे, उन videos के playlist का link में आपक पाएंगे, friends, अगर आप कोई वीडियो पसंद आया है, तो इसे like और share जरूर करे, और अगर आपके मान में किसी भी तरह का कोई doubt है, तो आप मुझे comment box में comment करके पूछ सकते है, so friends, फिर मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो के साथ, जो filmmaking से related होगी, तब तक के लिए, bye-bye. झालव झालव हैं हुछ प्यार।